हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, 2021 आएगा, कोरोना में हमने 2020 पूरा कष्ट में ही चाहे हमने समय को तो बिताया है। घर में इतना समय रह के कई सारा समस्या बढ़ गया है, जैसे diabetes है, ब्लड प्रेशर है, जोड़ों का दर्द है और अलग-अलग तरीके से हम लोग बीमारी को फेस करने लगे हैं। जो बीमारी हमारे अंदर छुपा हुआ था अब वो बाहर आने लगा है। खास करके जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, ये सब तो दोस्तों बहुत ज़्यादा है। ये सबसे बचने के लिए कई सारा वीडियोज मैं आप तक पहुंचाता हूं, उसमें एक्सरसाइजेस हैं, ayurvedic उपचार हैं और एक्यूप्रेशर का तरीका भी है। ये सारी बातें दोस्तों मैं अपनी किताब my health in my hand मैं उस पर दे रखा हूं। ये आपका अंग्रेजी वाली किताब है 600 पेज की, my health in my hand. ये आपको ऑनलाइन अमेज़न पे मिल जाती है। जो नहीं मंगा पाते हो वो हमसे डायरेक्टली व्हाट्सअप करके कोरियर चार्ज दे के मंगा सकते हैं। तो ये है हिंदी वाली किताब। तो ये हमेशा आपको मैं बताता हूं कि आप दवाई से बचने के लिए, अलग-अलग टेस्ट को अवॉइड करने के लिए और अलग-अलग अस्पताल का चक्कर से बचने के लिए मेरे किताब का हेल्प ले सकते हो। 10 साल की मेहनत है, आपको लाभ दे रहा है और आगे भी देता रहेगा। दोस्तों, इसके साथ-साथ आपको कहना चाहूंगा कि आप एक काम जरूर करिएगा, अगर आपने गुटखे की आदत बनाए रखे हो, बहुत ज़्यादा चाय पीने की, कॉफ़ी पीने की आदत है, अल्कोहलिक बहुत ज़्यादा हो या सिगरेट स्मोक करते हो, पहले इसको ख़त्म करिए। हर एक घंटे में एक गिलास पानी पीने की आदत करें, टाइमली अच्छी फूड लें और रोजाना 5 किलोमीटर वॉक करो। इतना अगर आप सिस्टमेटिक करते जाओगे तो आप किसी भी तरीके के बीमारी से दोस्तों आप बच सकते हो। इसके साथ साथ मेथी का दाना रोजाना दोस्तों आप प्रयोग में ला सकते हो। ये diabetes शुगर को भी दोस्तों कंट्रोल करता है, ये जोड़ों के दर्द से भी दोस्तों निजात दिलाता है। इसमें क्या करनी है दोस्तों कि रात भर जैसे आपने मेथी के दाने को भिगो के रखते हो, सुबह अगर उसको ग्राइंडिंग कर लेते हो और उसमें थोड़ा सा नींबू का रस मिला के पी लेते हो गुनगुने हालत में, तो जोड़ों के दर्द में दोस्तों काफ़ी फायदा हो जाता है। उसके साथ साथ आप चाहें तो थोड़ा सा हनी भी उसमें मिला सकते हैं दोस्तों।
कहने का अर्थ यह है कि अलग-अलग चीज़ों को एक दूसरे के साथ मिक्स करके भी आप फायदा ले सकते हो। अगर आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी है, आप थोड़ा सा चूना, जो खाने का चूना होता है, थोड़ा सा ही, इतना मैचिस के तेल के आसपास जितना होता है उतना ही लीजिएगा और वो दही वगैरह के साथ ले लीजिए या लंच के साथ आप ले लीजिएगा, तो आपको दोस्तों कैल्शियम की कमी भी दूर हो जाएगी। तीसरी जो बात है वो है कि आप बड़ी इलायची एक, दालचीनी इतना बड़ा टुकड़ा जितना दिखा रहा हूं, कम से कम एक इंच डेढ़ इंच के आसपास, उसके साथ साथ दोस्तों आप लौंग ले लीजिए दो, दो आप ले लीजिए लौंग। ये सबको आप पानी में डाल के एक डेढ़ गिलास पानी में अच्छे से उबालें। जब अच्छे से उबलने लगे तो तुलसी का पत्ता उसमें पाँच छः दोस्तों डाल दीजिए और छोटा टुकड़ा अदरक, आधा के आसपास रह जाए पानी उसको छान लीजिए। छान के आप चाहें तो शहद मिला के भी ले सकते हैं, बिना शहद के भी डायरेक्टली भी आप सुबह पी सकते हो। आपकी इम्यूनिटी सिस्टम अच्छी रहेगी, आपके जोड़ों में फ्लेक्सिबिलिटी मोबिलिटी दोस्तों बढ़ेगी। जो कहते हैं कि घुटना जो सूख जाता है, जोड़ जो सूख जाता है, वो दोस्तों धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। उसमें लुब्रिकेशन दोस्तों स्टार्ट होगी, आर्थराइटिस से ये आपको बचाएगा। कोई भी दर्द आपके शरीर में लगा रहता है, चाहे हड्डी की दर्द हो, मांसपेशी की दर्द हो, तो वो भी दोस्तों ठीक हो जाएगा। और एक बात दोस्तों याद रखें, हर रोज आप ध्यान रखिएगा कि स्ट्रेस मैनेजमेंट, यानी आज के दिन में बहुत ज़्यादा प्रेशर है, हम लोग एंग्जाइटी और स्ट्रेस में रहते हैं, इसलिए आप 15 मिनट हो 10 मिनट हो चुपचाप बैठ के ब्रीथ के ऊपर ध्यान दीजिए कि किस नॉस्ट्रल में जा रहा है और कैसे बाहर निकल रहा है। सबसे बढ़िया उपाय है आप ध्यान ऐसे लगाएं कि ये लेफ्ट नॉस्ट्रल से आपका ब्रीथ अंदर जा रहा है और ये बाहर राइट नॉस्ट्रल से निकल रहा है। ऐसे अगर आप आदत बनाते जाओगे, आप स्ट्रेस के ऊपर कंट्रोल ला पाओगे, ब्लड प्रेशर के ऊपर कंट्रोल ला पाओगे। आपको दूसरी दोस्तों क्या करनी है, मुद्रा, अलग-अलग मुद्रा मैं हमेशा बताता हूं। एक जैसे आप ए वाली मुद्रा पे 10 मिनट आप रह सकते हो, इस तरीके से आप टच करिएगा और ऐसे 10 मिनट आप रहिएगा। उसके बाद का जो 10 मिनट है आप इस मुद्रा पे रहिए, ऐसे हर फिंगर को आप इस्तेमाल कर लीजिए। और तीसरा जो है आप 5 मिनट इस मुद्रा में रहिए, थर्ड मुद्रा जो इसमें आप 5 मिनट रहिए। उसके बाद जो फोर्थ में है, ये वाला जो चौथा उंगलियां हैं, इसमें आप 2 मिनट रहिए, 2 मिनट्स। यानी पहला जो है इस मेडिटेशन को एक आदत डालिए, ये वाला मुद्रा जो है 10 मिनट, दूसरा मुद्रा आपका थंब और मिड फिंगर को टच करा के 10 मिनट, रिंग फिंगर और आपका थंब को मिला के 5 मिनट, लिटिल फिंगर और थंब को मिला के दोस्तों 2 मिनट आपको रहनी है। यानी 5 2 7 20 27 मिनट का ये प्रयोग है। कम समय से भी आप इसको स्टार्ट कर सकते हो। और लास्ट का जो 3 मिनट है, यानी 30 मिनट्स अगर आप करना चाहते हो तो पांचों को आप एक बारी में मिला के ऐसे रख लीजिए, यानी 27 प्लस ये 3 मिनट मिला के 30, क्योंकि सबसे ज़्यादा लाभ दोस्तों ये आपको देगा और ये देगा, उसके बाद ये जो लास्ट वाला आपको बता रहा हूं। तो आधा घंटा आप चुपचाप अलग-अलग मुद्राओं को करिए, ये आपको शांत चित्त करेगा, आपकी क्रिएटिविटी बढ़ाएगा, आपको नीडर बनाएगा, आपके अंदर धैर्य शक्ति ये सब डेवलप होना शुरू हो जाएगा। जो खाओगे वह हजम होगा, आपका यूनिवर्सल पावर के साथ लिंक बनेगा, आपका जो इंटरनल शक्ति है वो धीरे-धीरे दोस्तों देखोगे डेवलप कर रहा है। ये बच्चों की भी आप आदत करवा सकते हो। पूरा 30 मिनट नहीं हो सकता, 15 मिनट इसको डिवाइड करके भी आप दोस्तों कर सकते हो। जब 10 मिनट नहीं कर पाते हो ये सब तो 5-5 मिनट से भी दोस्तों स्टार्ट कर सकते हो। जैसे 5 मिनट्स, 5 मिनट्स, यहाँ पे आप 3 मिनट्स कर लीजिए, यहाँ पे 1 मिनट करके और इसमें 2 मिनट, इस तरीके से भी आप डिवाइड कर सकते हो। मगर मैं जो आधे घंटे का कहा ये सबसे बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस करता है, इसलिए आप आधा घंटा कम से कम दोस्तों करिएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये जो बातें सब आपको बताता हूँ ये सब चीज़ें आपको हेल्प करेगा। हल्दी और दूध की जो प्रयोग कहा हूँ, रात को डिनर के बाद आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। और विटामिन सी दोस्तों आप लें, मगर विटामिन सी से अगर आपको दर्द वगैरह, जैसे विटामिन सी में आंवला आ जाता है, नींबू आ जाता है, ऑरेंज वगैरह आता है, ये सब लेने से अगर कहीं आपको यूरिक एसिड वगैरह बढ़ता है या कोई समस्या और होती है तो आप उसको भी बंद कर सकते हो। हर एक का हेल्थ अलग-अलग है, हर एक का शरीर अलग-अलग है, तो उसी हिसाब से दोस्तों आप अपना जिम्मेदारी तय करिएगा। आंवला जिसको सूट नहीं करता आंवला ना ले, मगर आंवला 80% लोगों को सूट करता है, इसलिए आंवला का जूस लेना चाहिए काली नमक डाल के। एक गिलास आंवले का जूस आप ले लीजिए, टेन एम एल आंवला जूस और बाकी सब वाटर, उसमें थोड़ा सा काला नमक मिलाइए आधे चम्मच से कम, छोटी चम्मच में, और उसको आप सुबह सुबह ले लीजिए, बहुत फायदा है दोस्तों। जो लोग को ब-, बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम होती है उनके लिए तो रामबाण उपाय है, थोड़ा गुनगुना करके भी ले सकते हो। तो आप अपने हिसाब से, आप टेस्ट के हिसाब से अपना प्रयोग कर सकते हो दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये सब चीज़ें आपको लाभ दे रही है और आगे भी लाभ देता रहेगा। इसी बात के साथ दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करता हूँ और आप ये वीडियो को यार दोस्त के बीच में शेयर जरूर करें और बेल आइकन बजाएं जिससे अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुंचे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज एक्यूप्रेशर, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। Dr. Darbesh जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ 26 घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग आठ DVDs एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से ऑनलाइन अमेज़न पर खरीदने के लिए उपलब्ध है। My health in my hand English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा 101 बीमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन अमेज़न पर उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।